हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel education teach Ashok में। तो देखिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो जो है जितने भी आरओ यानी कि समीक्षा अधिकारी का पेपर देने वाले अभ्यर्थी हैं और साथ ही साथ जो यूपीपी का यानी कि उत्तर प्रदेश पुलिस का जो हाल ही में एग्जाम हुआ है, इसके पेपर लीक के बारे में जो है आज के इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे कि जो यूपीपी का यानी कि उत्तर प्रदेश constable पुलिस का जो एग्जाम हुआ है, इसके जो है किस शिफ्ट का जो है पेपर निरस्त होने की जो है सौ परसेंट जो है ये चीज़ें श्योर माना जा रहा है कि किस शिफ्ट का जो है पेपर निरस्त होगा। आज के इस वीडियो में जो है इन सारी चीज़ों के बारे में चर्चा करेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, और आप लोगों को इसके साथ में ये भी बताएंगे कि ये जो पेपर लीक है ये किस किस शिफ्ट का हुआ है, हम जो है आप लोगों को विथ प्रूफ के साथ में दिखाएंगे। उसके बाद जो है इस बात को लेकर जो है आयोग द्वारा या राज्य सरकार द्वारा क्या कुछ कहा गया है या आगे की प्रक्रिया क्या होने वाली है और किस शिफ्ट का जो है पेपर निरस्त होने की पूरी संभावना लग रही है, जो आरओ का पेपर हुआ है ये निरस्त होगा कि नहीं होगा, ये जो पेपर जो है लगातार लीक होने की खबरें आ रही है इसमें जो है किसकी लापरवाही है, आज के इस वीडियो में जो है इन सारी चीज़ों के बारे में चर्चा करेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, अगर आपने यूपीपी और साथ ही साथ अगर आपने आरओ का एग्जाम दिया था तो इस वीडियो को जो है आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखेगा, क्योंकि फ्रेंड्स ये वीडियो जो है ये आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा खास होने वाला है। और फ्रेंड्स आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी SUBSCRIBE करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। फिर चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहला चीज़ आप लोगों को ये बता दें कि यूपी में अभी हाल ही में जो है लगभग एक महीने के भीतर जो है तीन एग्जाम जो है कंडक्ट करवाए गए हैं। खासकर फ्रेंड्स इसमें जो है सीटेट का एग्जाम है, उसके बाद आरओ यानी कि समीक्षा अधिकारी का एग्जाम है और अभी हाल ही में सत्रह और अट्ठारह तारीख को यूपीपी यानी कि उत्तर प्रदेश constable का एग्जाम है। और देखिए फ्रेंड्स, ये जो तीनों एग्जाम है ये जो है काफ़ी बड़ा जो है एग्जाम माने जाते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, इन तीनों का पेपर जो है लीक हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, ये बात जो है सौ परसेंट सच भी है, इसका ठोस सबूत भी जो है लोगों के द्वारा ट्विटर वगैरह पे और साथ ही साथ जो है राज्य सरकार के ट्विटर हैंडल वगैरह पे भी जो है ये चीज़ें भेजा गया है। देखिए फ्रेंड्स, ये जो भी प्रूफ के साथ में जो है अभ्यर्थियों द्वारा इस पेपर लीक का मामला जो है राज्य सरकार द्वारा पहुंचाया गया है, ये सौ परसेंट सच भी है।
तैयारी करें उसके बाद ये रिजल्ट मिलता है। सुबह से भूखे पेट मर रहे हैं, अभी तक कोई इफेक्ट पड़ा अंदर, कोई इफेक्ट नहीं पड़ा सर।
कोई सर बाहर नहीं आया।
कोई इफेक्ट नहीं पड़ा है।
सर हर लाज में सर पेपर आधे
हर
तमन्ना के सर नब्बे
लड़कों को मिल चुका है।
सर
परसेंट लड़के डर के बाहर नहीं आ रहे हैं, लेकिन हम क्लियर सर, हम मर जाएंगे, देखिए अपने हित की लड़ाई लड़ेंगे, लेकिन
हम लोग
लड़ेंगे, पेपर कैंसिल करा कर।
अपने हित की लड़ाई लड़ेंगे तभी जाएंगे यहाँ से।
सर पाँच पाँच
हम लोगों का ये मानना नहीं है कि हम लोग प्रशासन को परेशान कर रहे हैं, हम लोग अपनी मांग मांग रहे हैं।
पाँच पाँच सौ बच्चों के ग्रुप में
यहाँ पे पेपर लीक वाला कोई लड़का है? आ जाओ। नाम क्या है तुम्हारा? अंकित। पूरा नाम क्या है? आ जाओ ऊपर।
नमस्कार, कैसे हो
Thank you हाँ सर? अच्छे है सर, अच्छे है।
आप? कितने समय से कौन से पेपर की तैयारी की आपने?
सर मैं यूपीपी की तैयारी कर रहा हूँ, तीन साल से इलाहाबाद में हूँ, तीन साल से तैयारी कर रहा हूँ सर।
अच्छा, और, और आपका पेपर लीक हुआ?
जी सर, कल मेरा सेकंड शिफ्ट में पेपर था सर। पूरे कॉलेज के हर बच्चों के मोबाइल में पेपर पहले से अलाउ है सर। सारे बच्चे बैठ के पेपर रट रहे हैं, सब के सब। और इसी तरह मेरे बड़े भाई सात साल से इलाहाबाद में संघर्ष कर रहे हैं, आर ओ आर ओ का पेपर देने गए सर, कमीशन बोल रहा है नहीं है, लेकिन सबके मोबाइल में वो पेपर था सर, सबके मोबाइल में पेपर था।
तो, तो नुकसान तो आपका हो रहा है और नुकसान इन सब युवाओं का हो रहा है,
जी सर। जी सर, मेरे सभी भाइयों का हो रहा है नुकसान।
फायदा किसका हो रहा है?
फायदा सर सरकार का हो रहा है सर।
यानी कि फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि यूपीपी का अभी जो आप लोगों को बता दें कि 17 तारीख को सेकंड शिफ्ट का पेपर हुआ है, इसके जो है सारे क्वेश्चन का जो है जो आंसर है ये जो है वायरल हुआ था। और देखिए फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि अभी जो 18 तारीख को फर्स्ट शिफ्ट में यूपीपी का एग्जाम हुआ है, इसके भी जो है 150 क्वेश्चन का जो है क्वेश्चन सहित जो है इसका आंसर जो है वायरल हुआ है। और देखिए फ्रेंड्स ये जो है ये वायरल की खबरें जो है ये जो है अधिकतर टेलीग्राम पर जो है देखने को मिला है। और फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि ये जो है ये कहीं ना कहीं राज्य सरकार की भी जो है इसमें लापरवाही मानी जाएगी, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि अभी सीटेट में भी जो है ये चीज़ें हुआ है, उसके बाद जो है आरओ यानी कि समीक्षा अधिकारी वाले में भी हुआ है। लेकिन फ्रेंड्स राज्य सरकार द्वारा जो है इन दोनों एग्जाम को लेकर जो है किसी भी तरीके का जो है एक्शन नहीं लिया गया है। हालाँकि फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि सीटेट जो होता है ये सेंट्रल गवर्नमेंट का जो है एग्जाम होता है, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा जो है इसे कंडक्ट करवाया जाता है। और देखिए फ्रेंड्स जब सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा जो है एग्जाम को लेकर किसी भी तरीके का एक्शन नहीं उठाया जा रहा है तो किसी भी स्टेट में जो है ये सब चीज़ें होना लाजमी है, क्योंकि फ्रेंड्स जब सेंट्रल द्वारा जो है किसी भी चीज़ को लेकर खासकर पेपर लीक को लेकर एक्शन नहीं लिया जा रहा है तो किसी भी स्टेट में जो है ये सब चीज़ें जो है आम बात लोगों के लिए हो जाएगा। और देखिए फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि सीटेट का पेपर जो है ये सभी लोग जानते हैं कि लीक हुआ था, लेकिन फ्रेंड्स इसका सबूत भी जो है पक्का सबूत जो है लोगों द्वारा जो है दिया गया। हालाँकि फ्रेंड्स सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा जो है इस बात को साफ जो है मना कर दिया गया कि इस तरीके का भी जो है सत्यता इसमें नहीं है, ये जो है केवल और केवल अफवाहें उड़ाई जा रही हैं। और देखिए फ्रेंड्स अभी जो है हाल ही में सीटेट का जो है आंसर की के साथ जो है रिजल्ट भी जो है जारी कर दिया गया है। और देखिए फ्रेंड्स जब सीटेट का पेपर हो गया, इसका रिजल्ट भी आ गया और पेपर लीक का मामला भी उठा था, तो सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा किसी तरीके का एक्शन नहीं लिया गया। और इसी के साथ में जो है अभी आरओ वाला यानी कि समीक्षा अधिकारी वाला भी पेपर लीक हुआ, लेकिन गवर्नमेंट द्वारा जो है किसी भी तरीके का एक्शन नहीं लिया गया। और देखिए फ्रेंड्स अगर एक्शन नहीं लिया गया, इसी चीज़ को जो है देखकर सब लोगों का जो है मनोबल जो है और बढ़ गया है। यानी कि अब जो है किसी को भी जो है पेपर लीक करने में जो है किसी भी तरीके का जो है डर नहीं रहा, क्योंकि फ्रेंड्स अगर सीटेट में पेपर लीक हुआ या आरओ में पेपर लीक हुआ तो जो भी अपराधी वगैरह पकड़े गए हैं तो उस पर अगर एक्शन लिया जाता तो किसी की हिम्मत नहीं होती कि जो है उत्तर प्रदेश constable पुलिस का पेपर लीक हो पाता। लेकिन फ्रेंड्स इन दोनों पेपरों में जिनके द्वारा भी जो है पेपर लीक किया गया, सरकार द्वारा जो है इस बात को लेकर जो है किसी भी तरीके का एक्शन नहीं लिया गया। इसी की वजह से जो है यानी कि सरकार की लापरवाही की वजह से ही जो है उत्तर प्रदेश constable पुलिस का भी पेपर जो है लीक हो गया है। और देखिए फ्रेंड्स अभी हाल ही में जो है, अभी कल रात में जो है जो उत्तर प्रदेश शासन है इसके द्वारा जो है ये चीज़ें कहा गया कि ये, ये जो भी पेपर लीक का मामला सामने आ रहा है ये जो है ये केवल और केवल अफवाहें उड़ाई जा रही है। ये जो है ये उत्तर प्रदेश शासन द्वारा जो है कहा गया है। हालांकि फ्रेंड्स अभी जो है राज्य सरकार यानी कि माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का इस संबंध में किसी भी तरीके का डिसीजन नहीं आया है। और देखिए फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि अगर जहां तक माना जाए कि आप लोगों का जो पेपर है निरस्त होने की पूरी संभावना लग रही है, ये 17 तारीख को जो सेकंड शिफ्ट का यूपीपी का एग्जाम हुआ था, इस पेपर को जो है निरस्त कराने की जो है 100% पॉसिबिलिटी दिखाई दे रही है। और फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि अगर आप लोगों ने 17 तारीख को सेकंड शिफ्ट का यूपीपी का जो है एग्जाम दिया था तो आप लोग जो है अपनी तैयारी में अभी से लग जाइए, क्योंकि आप लोग ये चीज़ें श्योर मान कर चलिए कि 17 तारीख को जो यूपीपी constable का जो एग्जाम हुआ है इसका पेपर जो है 100% आप लोग श्योर मानकर चलिए कि निरस्त होगा और इसका एग्जाम डेट भी जो है जल्द ही जो है शासन द्वारा जारी कर दिया जाएगा। तो आप लोग जो है अभी से अपने तैयारी में लग जाइए। और, और देखिए फ्रेंड्स जहां तक और अदर शिफ्ट की बात की जाए, जैसे 17 तारीख के फर्स्ट शिफ्ट का हुआ या 18 तारीख के फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट का पेपर निरस्त होने की अगर बात की जाए तो अभी जो है इसकी संभावना नहीं दिखाई दे रही है। लेकिन फ्रेंड्स अगर 17 तारीख के सेकंड शिफ्ट की बात की जाए तो ये चीज़ें जो है आप लोग श्योर मानकर चलिए कि जो 17 तारीख को सेकंड शिफ्ट का यूपीपी का एग्जाम हुआ था इसका पेपर जो है अब ये 100% पॉसिबिलिटी दिखाई दे रही है कि निरस्त होगा। और देखिए फ्रेंड्स अगर और किसी शिफ्ट के पेपर को निरस्त कराने का आदेश जो है अगर राज्य सरकार या शासन द्वारा दिया जाएगा तो हम आप लोगों को जो है इसी चैनल पर वीडियो बनाकर अवश्य बता देंगे। और देखिए फ्रेंड्स आप लोगों का जो है इस संबंध में क्या राय है आप लोग कमेंट बॉक्स में भी जरूर बता सकते हैं और इस वीडियो को देखने के बाद जो है सभी अभ्यर्थियों के पास शेयर जरूर कर दीजिएगा। फिर चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।